दोस्तों नमस्ते, मैं हूं प्रियंका और स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे YouTube चैनल Uttarakhandi pahadan में। तो दोस्तों फिर से मैं आज आपके लिए एक और कविता लेके आई हूं और जो आज की जो कविता होने वाली है वो है एक पति के लिए, यानी कि एक हस्बैंड के लिए। तो इससे पहले जो आपने मेरी कविता सुनी है वो एक औरत के लिए थी, जब उसकी शादी होती है, जो भी होता है वो सब था। तो इसमें जो मैंने बनाया है वो है एक हस्बैंड के लिए। सभी औरतों की अपने पति से शिकायतें ज़्यादा होती हैं कि वो मतलब इतना ख्याल नहीं रख पाते हैं या उनको दुख तकलीफ़ कुछ भी नहीं होता है। जैसे कि बात बात पे हम लोग हमेशा पतियों को कोसते रहते हैं, हमें लगता है कि वो हमारा ख्याल कम रखते हैं या उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है या उनको कोई चिंता नहीं है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो एक पति होता है वो वो एक बहुत ज़िम्मेदार व्यक्ति होता है, उनके ऊपर पूरे परिवार की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, उन्हें दुख तकलीफ़ होती हैं, लेकिन वो लोग हमें हर टाइम बता नहीं पाते हैं। वो स्ट्रांग रहना चाहते हैं, वो छोटी-छोटी बातों पे मतलब खुद को जताते नहीं है कि हमें क्या दुख है, क्या तकलीफ़ है, पर उनको होता है दुख तकलीफ़ जितनी हम एक औरत को होती है, बल्कि उससे भी दुगनी तकलीफ़ एक मर्द को होती है। तो उसी के ऊपर मैंने बनाया है कि एक पति के लिए है। तो अभी आप ध्यान से सुनिए, अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करना। मुझे समझ नहीं आता है कि हम उन्हें बुरा क्यों कहते हैं, उन्हें यानी कि पति। मुझे समझ नहीं आता है कि हम उन्हें बुरा क्यों कहते हैं, हमसे भी ज़्यादा रोज़ दिमाग का बोझ तो वो सहते हैं, हमसे भी ज़्यादा रोज़ दिमाग का बोझ तो वो सहते हैं। सुबह से लेकर शाम तक न जाने कितनी तकलीफ़ें सहते हैं, सुबह से लेकर शाम तक न जाने कितनी तकलीफ़ें सहते हैं। अगर पूछो कैसे हो तो मज़े में हूँ रोज़ यही कहते हैं, अगर पूछो कैसे हो तो मज़े में हूँ रोज़ यही कहते हैं। पति होना भी इतना आसान नहीं होता है यार, पति होना भी इतना आसान नहीं होता है यार। माँ की बातें और पत्नी के ताने सुनने पड़ते हैं बार बार, माँ की बातें और पत्नी की <clears throat> ताने सुनने पड़ते हैं बार बार। झूठ कहते हैं हम लोग कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है जब हम होते हैं, जब हम परेशान होते हैं। झूठ कहते हैं हम लोग कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है जब हम परेशान होते हैं, पर सच तो यह है कि हमसे भी ज़्यादा दुख होता है उन्हें जब बीवी और घर वाले आपस में लड़ते हैं। हमने भी लिया था वचन उस दिन, उस दिन यानी कि शादी के दिन, जब सात फेरे होते हैं, सात वचन लिए जाते हैं, तो दोनों पति पत्नी को साथ मिलके सातों वचन लिए जाते हैं। हमने भी लिया था वचन उस दिन, सात जन्मों तक साथ रहेंगे, आपकी खुशी में खुश और आपके दुख में शामिल रहेंगे।
जब रिश्ता निभाने की बारी आई तो दोषी उन्हीं को ठहरा रहे हैं, उन्हीं को यानी कि पति को। जब रिश्ता निभाने की बारी आई तो दोष, दोषी उन्हीं को ठहरा रहे हैं। उनके साथ खुशी के दो पल बड़ी मुश्किल से बिता रहे हैं। ज़रा समझो यार उन्हें भी, वो भी हमारे लिए ही हमें सता रहे हैं। यानी कि अगर हमें कभी लगता है कि वो हमें दुख दे रहे हैं या तकलीफ़ दे रहे हैं तो इसका मतलब ये मत सोचो कि वो हमें जानबूझ के तकलीफ़ पहुंचाना चाहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो जो भी सहते हैं, जो भी होता है, कभी आपको समय नहीं दे पाते हैं, उनका, उसके पीछे के कारण आपको भविष्य में खुश रखना हो सकता है। तो हर चीज़ का गलत मतलब हमें नहीं निकालना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी आज की कविता? अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करना। अगर कविता अच्छी लगी तो कमेंट करना और भी अच्छी कविता सुनना चाहते हैं तो भी कमेंट करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।